हेलो दोस्तो नमस्कार वेलकम तो इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म टॉप टेन क्लासिस तो आज की वीडियो में प्यारे बच्चो कच्छा नौकी साइंस का स्टार्ट करने वाले हैं और प्यारे बच्चो जो चैनल पर नहें होंगे वो चैनल को एक बार सुस्क्राइब कर ल आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं प्यारे बच्चो और वह भुत की आप लोगों का चैप्टर नंबर आठ से स्टार्ट होता है कहां से स्टार्ट होता है आठ से स्टार्ट होता है प्यारे बच्चो तो सबसे पहले चैप्टर का नाम है गती चैप्टर आठ है एंसी टोटल NCRT क्योंसी है विया NCRT N-C-E-R-T pattern NCRT में चैप्टर नंबर आठ है चैप्टर नंबर एट है गती गती को इंगलिस में मोसन करते हैं तो मोसन हमको पढ़ना है चैप्टर का नाम है मोसन चैप्टर का नाम है गती अध्याय कोंसा आठ तो प्यारे बच्चो चलिएài- Maria आठ कर लेते हैं तो आज के चर्चा में कौन-कौन सी टौबिक के रहने वाली है प्यार एक बार बोलिएगा फिर से रिखेगा आज की चर्चा में कौन कौन सी हिंडिंगे आने वाली है विरामा वस्ता क्या होता है वो जानेंगे फिर उसी के साथ साथ गती जानेंगे उसी के बाद टाइप साफ मोसन यानि गती के प्रकार जानेंगे और जानेंगे भी और सीखेंगे भी क्या वास्तों में जो बताया जा रहा है वो होता है या नहीं होता तो चलिए उमीद करते होंगे आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिए होंगे और क्लास को एक बार सेयर जरूर कर दिये होंगे तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले टॉपिक है बिरामा अवस्ता तो पहले समझते हैं बिरामा वस्ता क्या है जैसे आप लोगों ने ध्यान दिया होगा जमीन पे उगे पेड़ पौधे, आईए थोड़ा सा इमेजिन करते हैं हम लोग कि यह हो गए जमीन, अब यह जमीन पर उगे जो पेड़ पौधे होते हैं, यह जमीन पर जो उगे पेड़ पौधे होते हैं, आपने कई साल से यह पेड़ पौद्हे देखे होंगे थिक एक प्रौत हो घ hun पहाल पहाळिं करें कि ऊप पहाळ के अप लोग अच्छे से बनाते होंगे यह जमीर क्षिफ क्या हो हो गैं क्या होगे ऑफ परवत हो गईं उसके बाद जमीन प्रिस्तित माकान देखते होंगे, आप लोग कुछ समझाने के लिए आप लोग इतना तो समसदार होंगे ही, कि जमीन पर इस्तित्माकान आपने देख लिए, अब माकान को थोड़ा सब अर अच्छे से बनाना तो आप एक ऐसे करके ऐसे ला दिए, ठीक उसके बाद ये हो गई छत की ढलाईया ठीक ये हो गई दर्वाजा ठीक और ये इसमें बैठा हुआ एक इंसान जमीन पर इस्तित मकान हो गए इन तीन चीजों पर चर्शा करते हैं बहुत सारी चीजे आपको मिलेंगी चलो एक आख चीज और दिखा देते हैं इसी जमीन पर रुकी हुई वाहन रुकी हुई वाहन ये घर ये पेड़ ये परवत लिखे हैं अब दिहान से समझेगा प्यारी बच्छों क्या आप लोगों ने कभी गौर किया कि जमीन पर जो बना ये घर है जमीन पर उबाजो ये पेड़ है जमीन पर इस्तित जो ये परवत है, जमीन पर रुका हुआ जो ये वाहन है, क्या ये समय बदलता जाता है, आज आपने देखा होगा कि पेड़ यहाँ पर है, कल आओगे फिर देखोगे पेड़ वहीं पर है, परव आओगे तब देखोगे पेड़ वहीं पर है, यानि क्या स यानि हर एक दिन बीतता गया समय बीतते बीतते एक साल दो साल तीन साल हो गए पर इनके अस्थान में कोई परिवर्तन नहीं आया यानि पेड़ जहां था वहां है परवत जहां पर था वहां पर है घर जहां था वहां पर है जो ये रुका हुआ वहां था वहीं पर है यानि य आई समझ में आई या नहीं आई अगर नहीं आई होगी तो comment box कर दीज llega फिर से repeat कर ली आते सा क्या होता है यानि आप अच्छा बता अपल पेड़ वरप दबंव वस्ता कि सवस्ता में कि सोबस्ताइब है बिरामावस्थान क्यों है क्योंकि समय के साथ इसके अस्थान में कोई बदलाव नहीं हो रहा है तो पैड़ विरामावस्थान में है अब परफवत रुका रुका हुआ प्रफवत क्या परफवत एक अस्थान जाता है आए अध़ ये लोग advertisements reference आ दिये तो घर यहीं पर रहने वाला है क्यों क्योंकि घर बिरामा वस्ता में है क्यों बिरामा वस्ता में क्योंकि समय के साथ इसके अस्तान में कोई बदला नहीं हो रहा है अब प्यारे बच्चों रुके हुए वाहन से खड़ी हुई साइकिल खड़ी हुए मोटर साइकिल रुकी हुई ट्रेंड, ये सब कौन सी अवस्ता में है, बिरामा वस्ता में है, हम लोग रुक जाएं एक जगह पर, तो हम सब कौन सी अवस्ता में आ जाते हैं, बिरामा वस्ता में आ जाते हैं, क्यों, क्योंकि हम लोग समय तो बदलता जाता पर अस्तान में कोई बदलाव न लिखेंगे आई ये बिरामा अवस्था बिरामा अवस्था ठीक क्या लिखेंगे देखे एक बार क्या में बताया समय के साथ समय के साथ साथ अस्थान में बदलाओ नहो तो वस्था की यह अवस्था वस्था बिरामा अवस्था कहलाती है क्या कहलाती है जैसे क्या प्यारे बच्चो जैसे रुके हुए वाहन रुके हुए वाहन चलो दूसरा एक जामपल बताओ प्यारे बच्चो जमीन पर बने मकान या घर फिर प्यारे बच्चों जमीन पर उगे पेड़ पवधे आदि ठीक प्यारे बच्चों तो उमीद करते होंगे कि आपको बिरामा वस्ता जरूर समझ में आ गई होगी अगर कहीं कोई डाउट रह गया होगा तो comment box में comment जरूर कीजेगा प्यारे बच्चों हम आपके हर एक comment का जवाब देंगे तो आप इसका screenshot लेना चाहते हो तो ले सकते हो प्यारे बच्चों है जले मृप करें इसे फिर हम लोग अपनी नई topic में आते हैं नई topic क्या है गती गती का होती है motion क्या होता है जश्ट बिरामवस्ता का उल्टा आए जान लेते हैं तो इसको मूब कर ले कि आप चलर इस बच्चों कौन सी नई topic है नई topic है आपकी आपके उस नफैम है गती क्या नाम है गती आईए हम लोग जानते हैं गती तो गती की इंगलिस होती है M-O-T-I-O-N क्या है गती गती क्या है आईए समझते हैं पहले हम एक दो एक्जामपल समझेंगे प्यारे बच्चों एक दो एक्जामपल क्या है आपकर ऐसे समझते हैं ये हो गई एक दम highway road कुनसी road हो गई highway road ठीक एख लड़का हो गया यहाँ पर एक कोई लड़का हो गया ये कोई लड़का हो गया इसके दो ओ passed अब द्यान समझेगा यह लड़का घड़ी एक यहां थी घड़ी आपको समझाने का प्रयास करते हैं घड़ी यहां प्रयासा को यह आपके च्वाली में यह आपकी हैश वाली समझेगा क्यों समझाने का प्रियास कर रहे हैं आपको ति यह देखिए हाइबे पर चलती हुई कोई गारी है हाइबे पर चलती हुई कोई गारी एक समय यहाँ था फिर एक समय उसने देखा कि हाइबे पर चलती हुई जो गारी थी ओ यहाँ पहुच गई आगे समझेगा वी समझ में मा जाएगा और को रिकत नहीं है एक चत्र बना लिए दूसरा कि दूसरा क्या बनाते हैं आइए पहले to पहुच चुकी है देखिएगा अंतर ध्यान से और जब तीसरी स्थिती उन्होंने देखा ये फर्ष्ट था ये सेकेंड था और थर्ड में जब था तो मिनट वाली सुई जो है दो पे पहुच चुकी थी कहा पर पहुच चुकी थी दो पे पहुच चुकी थी प्यारे सड़क पे चलती हुई गारिया, सड़क पे चलते हुई इंसान, सड़क पे चलती हुई मोटर साइकल, पतरियों पे दोडती हुई ट्रेने, उड़ता हुआ हवाई जहाज, ये सब क्या है, गतिसील है, क्यों गतिसील है, आईए समस्तिय, अब देखिए, घड़ी में जो चोटा सा बच्चा, ये जिस बच्चा, ये बवाई, ये जो बवाई था, ये छोटा सा लड़का था, तब उसने देखा, कि हाईबे पे एक कार आ रही थी, तो देखा, जब मिनट वाली सुई बार से एक पे पहुँच गये, तो ये कार यहाँ से चलके यहाँ पहुच थी ति यहां से चलिकर यहां पहुच गलि यह माल लेजेगा प्यारी बत्चो यह आ पका कोई रहा होगा यह कोई कौन सा माल लेते हैं जैसे आपने इस आहिकों मानेंगे क्या मानेंगे यह क्यों माले क्या माले क्यास मैं चैन से जब मिनट वाली सुई बार से एक पे पहुची तो ये कार क्यों पे पहुच गया था फिर तिवारा उसने दीखा अरे जब मिनट वाली सुई दो पे पहुची तो ये कार आर पे पहुच गया था तो उसने कहा कार गतसील है क्यों गतसील है क्योंकि जैसे जैसे समय बदल रहा वैसे वैसे इसके अस्थान में परिवर्तन हो रहा है आप देख सकते हैं जब मिनट वाली सुई 12 पर थी तो कार P पर था जब मिनट वाली सुई 1 पर पहुचा तो कार Q पर पहुच गया और जब मिनट वाली सुई 2 पर पहुची तो कार R पर पहुच गए यानि ये बातें क्लियर हो गई कि समय परिवर्तन के साथ समय बदलाओ के साथ साथ अगर अस्थान में बदलाओ होता है तो कौँसी अवस्ता कालाती है गतसील अवस्ता कालाती है समय बदलने के साथ-साथ अस्थान में बदलाव हो तो कवंसी अवस्था कहलाती है गतसील अवस्था कहलाती है या वस्थ की यह वस्था क्या कहलाती है गती कहलाती है तो आईए लिख लेते हैं त्यारी वैच्चो क्या लिखेंगे समय समय परिवर्तन के साथ साथ अस्थान में परिवर्तन ही का कहलाता है गती कहलाती है अस्थान में परिवर्तन ही गती कहलाती है जैसे में क्या लिखोगे प्यारे बच्चों जैसे सडक पर चलते हुए वाहन और क्या प्यारी बच्चों पतरियों पर दोडती हुई ट्रेने रेल गारियां जो भी लिखना चाहो वो लिख सकते हो प्यारे बच्चों तीसरा एक्जामपल क्या दिख दोगे दोडता हुआ लड़का ये सब क्या हैं ये सब गतिसील है ये सब क्या कर रहे हैं गति कर रहे हैं यानि केवल एक बात क्लियर होनी चाहिए कि समय बदला हुआ समय बदला अगर अस्थान में बदला हो गया तो गतिसील हो गया जैसे ये मारकर यहां पर था समय बदलने के साथ साथ समय बढ़ रहा है मारकर भी अपने अस्थान से बढ़ रहा है तो कौन सी अवस्ता कहलाती है गतसील अवस्ता कहलाती है आईए हम इमेजिन करते हैं जैसे हम आप देख रहे हैं हम यहाँ पर हैं एक मिनट बीद गया दो मिनट बीद गया तीन मिनट बीद गया हम क्यों यहीं ऐसे खड़े हैं तो हम कौन सी अवस्ता कहलाती हैं विरामा वस्ता कौन सी अवस्ता विरामा अगर यही हम आपने देखा एक सिकंड वीता हमने यहां गए तो समय बदलने के साथ-साथ हम अपना स्थान बदलते चले आ रहे हैं तो कहले यह अवस्ता कहलाती है तो प्यारे बच्चों अगर आप इसका स्क्रिंसाट लेना चाहते हो तो ले सकते हो चले प्म अगले टॉपिक की अध्वन करते हैं और लाश्ट टॉपिक पढ़ने पढ़ने क्या जो प्यारे बच्टे चैनल को से रहां नहीं किये होंगे और स्सक्राइब नहीं किखें वो एक बार जरूर कर लेंगे प्यारे बच्चो कि आपकी एक लाइक और शेयर से कुछ जाता नहीं है आपका बलकि हम लोगों को एक अलग टाइप की अनर्जी प्राप्त हो जाती है प्यारे बच्चो तो अगर कोई दिक्कत हो कोई आपको प्रोब्लम हो जिसकी इंगलिष होती है Types of Motion Typs of Motion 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 अबाटा गया तीन भानोंत आपको पर्णा कुंसा है वो भी बता रह udaagं तो पहला रऽ ता सरल रेखिय गति कॉंसी गति सरल रेखिय गति दूसरी कई कॉंसी हो गई यह दूसरा भाग यह पहला भाग यहete कॉंस से गती हो गई बृतिय गती कवंसी गती हो गई बृतिय गती और ये तीसरी कवंसी गती हो गई यारो दोलनी गती कवंसी गती हो गई दोलनी गती हो गए बच्चा लोग समझ में आया वहिया कितने भाग हो गए तीन भाग गती के प्रकार गती कितने प्रकार होती है तीन प्रका प्रिकार के पहला सरल रेखी गती दूसरा बृत्ती गती तीसरा दोलनी गती कितने प्रिकार के होते हैं ती कौन कौन सा सरल रेखी गती बृत्ती गती दोलनी गती क्लियर अब ध्यान से जमझेगा कच्छानों में केवल आब को यह पढ़ना है कौन सा पढ़ना है सरल रेखी पर आप पढ़ किस से रहे हो, टॉप 10 क्लासे से पढ़ रहे हो, किस के द्वारा पढ़ रहे हो, अनिकेत पाठक सर के द्वारा पढ़ रहे हो, प्यारे बच्चों, तो हम लोग हर एक कदम एडवांस में रखेंगे, तो इन दोनों को भी जानेंगे साथ साथ में, भले नहीं पढ़ना है, पर जानेंगे तो ही, जानना जरूरी है, क्योंकि जग्यासा ही आपकी क्या है, बिज्यान है, तो बिज्यान पढ़ रहे हैं, तो पढ़ना के अलक अच्छानों में ये है आपको, तो सरल रेखी गती क्या होता है, ध्यान से समझेगा, आईए एक दो एक जाम पर लेते फिर उधर चलते हैं जैसे बंदूक से निकली गोली बंदूक से निकली गोली ये क्या होती है ये सीधी रेखा में चलती है ये तेड़ी मेड़ी नहीं चलती ये बंदूक से निकली गोली और धनुस से निकला बार धनुस से निकला बार ये भी क्या होता एक सीधी से रिखां में बगाने करने का मतलब है कि यह दोनों सरल रेखी कर रहे हैं इस में यानि आ गई कि जब कोई वास्टू ऑस सीधी रेखा में गपन पर तो कौन सी गतिका लाती है स्थाल रेखी सीधी रेखा में चले तो कौन सी गती कहलाती है सरल रेखी गती कहलाती है अगर हम लोग भी एक सीधी रेखा में चले तो हम लोगों की भी गती क्या कहलाएगी सरल रेखी गती कहलाती है तो प्यारे बच्चो लिख लेते हैं सरल रेखी गती क्या होगा जब कोई वस्तु एक सीधी रेखा में गमन करती है, तो वस्तु की गती सरल रेखिय गती कहलाती है, तो वस्तु की गती सरल रेखिय गती कहलाती है, ठीक, जैसे, जैसे प्यारे बच्चों, जैसे, बंदुक से निकली गोली, क्या बंदूक से निकली गोली दूसरा धनुस से छुटा बार धनुस से छुटा बार ठीक प्यारे बच्चो ये बाते क्लियर हो गई उसके बाद आते हैं ब्रित्ती गती कौन सी गती ब्रित्ती गती चौलो वेतफी घू क्या होता है ध्यान से शुटा है ये प्यारे बच्चो ये कोई बिंद हो गया अब ध्यान से समझे का यह मारकर क्या हो गया वस्त हो गया क्या हो गया वस्त हो गया क्या हो गया वस्त अब जब कोई वस्त एक निश्चित बिंदु को क्या माले केंद्र माले केंद्र मान के बृत्ताकार मार्ग पर करें गती करें तो कौन सी गती कहलाती है बृत्ती गती कहलाती है यानि एक निश् गती करें तो कोंसी गती कहलाती है बृतिय गती कहलाती है जैसे मैंने क्या बता कि ये एक निश्चित बिंद को केंद्रमान लिए और इसको केंद्रमान के बृत्ता कारमार्ग पर गती करें तो कोंसी गती कहलाती है बृतिय गती कहलाती है बाते समझ में आई जैसे धागे में एक क्या बान लीजिए धागे में एक क्या बान लेंगे प्यारे बच्चो एक पत्थर बान लीजिएगा और अपने अंगली से उसको पकड़ कर ऐसे ऐसे घुमाएंगे तो कौन सी गती होगी वो बृत्ती गती हो जाएगी कौन सी गती हो जाएगी बृत्ती गती जैसे साइक लिखेंगे जब कोई वस्तु एक निश्चित बिंदु को किंद्र मानकर एक निश्चित बिंदु को किंद्र मानकर बृत्ताकार मार्ग पर बृत्ताकार मार्ग पर गती करे तो वस्तु की गती बृत्ती गती कहलाती है बृत्ती गती कहलाती है बाते समझ में आया प्यारे बच्चों जैसे जैसे प्यारे बच्चो पहियों की गति है पहियों की गति है पहियों की गति है फिर प्यारे बच्चो दूसरा एक्जामपल क्या आ गया पहियों की गति है दूसरा एक्जामपल आप क्या दे दोगे प्यारे बच्चो घड़ी के सुई की गति है और कौन सा लट्टू की गति कौन सी गती प्यारे बच्चो लट्टू की गती यह सब आपके क्या हो जाएंगे बृत्ती गती के एक्जामपल हो जाएंगे प्यारे बच्चो बहुत सारे आपको मिलेंगे बृत्ती गती का प्यारे बच्चो बहुत सारा जैसे कोई जो है साइकिल जो है आप साइकिल पर ब लिखना चाहते हो लिक सकते हो गड़ी की सुईयों की गति अब प्यारे बचो तीसरा आता है कौन सी गती आती है दोलनी गती तो ध्यान से समझेज़ Coach का होता है देखिए देखिए प्यादे बच्छो देखो यह क्या है जब कोई वस्थो एक स्वेश्चित बिंद्ड को क्या मान ले केंदर मान ले एक निस्चित बिंद को केंदर मान के अपने केंदर के इधर उधर अपने केंदर के इधर उधर गती करें जितना इधर जाए उतना इधर आए जितना इधर जाए उतना इधर आए यह कौन सी गती कहलाती है दोलनी गती कहलाती है सरसर थोड़ा बं रश्त्टू जो होता रहे या की एक निच्चित को मान कए अपने केंदर को मान कर इधर तयाiała्ट के इस प्रेकार कि गति करें ऐसेakhdr कुन सीगति काल दोलनी गति काल वैसे आपने देखा जुलने के रहे यह क्या होता है एक जिस्तिर हो जाता है एक बीनदु को केन्द्र मान लेता है उसके बाद अपने पठ के इधर उधर इधर उधर इस प्रकार की गती करका रहता है तो यह तो को itself कि एक निश्चित बिंदु को केंद्र मान कर अपने पत के इधर उधर गती करे तो वस्त की गती दोलनी गती कहलाती है वस्त की गती दोलनी गती कहलाती है जैसे जैसे जूलने की गती कौन सी गती जूलने की गती या जूले की गती किसकी गती जूले की गती फिर दूसरा एक्जामपल कोना आता है आपने देखा होगा घरी में कोई पेंडूलम लटके रहते हैं जैसे ही बा करता होगा ठीक तो किसकी गती होती है पेंडूलम की गती पेंडूलम की गती है ठीक इद आ दी बहुत सारे आपको एक्जामपल मिल जाएंगे प्यारे बच्चो इस प्रकार हमने जिन टॉपिकों के बारे में आज कहे थे वह टॉपिक आपको बता दिये गए बिरामा वस्ता गती ओ गती की प्रकार अगर आपको कहीं भी किसी भी टौपिक में कोई डाउट हो आप कमेंट वाक्स में कर सकते हैं और प्यारे बच्चो उम्मेद करते होंगे वीडियो आपको प्रसंद आया होगा अगर प्रसंद आये होगी तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भार!